हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बेसन के मसालेदार पराठे की रेसिपी जो बच्चों से लेके बड़ों तक को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और इसकी चटनी भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी जो बहुत ही मज़ेदार है खाने में, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमने इस रेसिपी को कैसे बनाया। तो यहाँ पर सबसे पहले हम आटा लगाएंगे। तो इसके लिए हमने लिया है एक बोल, इसमें दो कप गेहूं का आटा लेना है और एक कप हम ऐड करेंगे इसमें बेसन। अब इसका एक हरा मसाला तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ अगारो का vegetable chop, electric vegetable chopper. तो यहाँ पर हमने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया, एक मुट्ठी हरे धनिया, दो हरी मिर्च लिए हैं। इसको चॉपर में ऐड कर देंगे और बारीक सा चॉप कर लेंगे। अगर आप इस इलेक्ट्रिक चॉपर को परचेस करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो देखिए मसाला हमारा चॉप हो चुका है एकदम बारीक और इसको ऐड कर देंगे हम आटे में। और अब इसमें जाएगा वन टीस्पून नमक, कुछ पाउडर मसाले जाएंगे, वन टेबल स्पून कसूरी मेथी, वन फोर टी स्पून हींग ऐड करेंगे और one tablespoon chilli flakes add करेंगे, वन टीस्पून मोटा कुटा हुआ धनिया, वन टीस्पून हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून अजवाइन ऐड करेंगे। अजवाइन से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और अब इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून ऑयल और सभी चीज़ों को हमें यहाँ पर खूब अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर हमने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका इसका एक डो लगाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो डो है वो लगकर तैयार हो चुका है। अगर आपको लगता है कि आपको ये हाथों में चिपक रहा है तो थोड़ा सा सूखा आटा डालकर अच्छे से डो लगा लें। अब इसको रेस्ट पर रखेंगे पंद्रह मिनट के लिए, तब तक चटनी तैयार करेंगे। तो एक मिक्सी जार लिया है, यहाँ पर हमने लिए हैं दस से बारह लहसुन की कलियाँ, एक टमाटर। यहाँ पर मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है, दस पीस लिए हैं कश्मीरी लाल मिर्च के। और अगर आप तीखी ले रहे हैं तो कम लीजिएगा क्योंकि ये बिल्कुल भी तीखी नहीं होती कश्मीरी साबुत लाल मिर्च। वन टीस्पून ज़ीरा ऐड कर देंगे, वन टीस्पून नमक ऐड करेंगे और थोड़ा सा हम इसमें पानी ऐड करेंगे, चार से पाँच टेबल स्पून, क्योंकि हमें इसको थोड़ा सा थिक रखना है। और इसकी चटनी पीस लेंगे। तो यहाँ पर देखिए चटनी पीस कर हो गई है हमारी रेडी। अब इसको एक बोल में निकाल लेंगे। इसमें ऐड करेंगे एक लेमन जूस। बाकी नमक वगैरह आप यहाँ पर चेक कर लें, कम लगे तो और ऐड कर सकते हैं। खूब अच्छे से मिक्स कर लेंगे सभी चीज़ों को। ये चटनी बनकर रेडी हो गई है। अब देखिए आटे को रेस्ट पर रखे हुए पे पंद्रह मिनट हो चुके हैं, तो आटा अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसके हम पेड़े तोड़ लेंगे। तो जितने बड़े आप पराठे बनाना चाहते हैं ना उतने बड़े बड़े पेड़े तोड़ लें यहाँ पर। अब इसको देखिए हम पेड़े का शेप दे देंगे, थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर। इसी तरह हम सभी पेड़े बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए एक पेड़ा लेना है, इस तरह से सूखा आटा डस्ट करना है और इसको बेल लेना है। जैसे कि हम नॉर्मल रोटी बेलते हैं ना वैसे ही बेल लीजिएगा। ये देखिए यहाँ पर हमने इसको बेल लिया है। और अब इसके ऊपर लगाएंगे हम थोड़ा सा ऑयल या फिर घी, क्योंकि हम इसको थोड़ा सा लेयरदार बनाएंगे। थोड़ा सा सूखा आटा भी लगा देंगे, बस इसको हम रोल कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से अच्छे से हाथों से सेट कर दें इसको और इस तरह से हम इसको रोल कर लेंगे। तो ये देखिए एक पेड़ा हमारा बनकर तैयार हो चुका है। थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और इसको बेल लेंगे। तो बस नॉर्मली हम राउंड शेप में पराठे को बेल लेंगे।
और ये देखिए हमारा पराठे को हमने बेल लिया है, बस इसको सेकेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक तवा रख लिया है और फ्लेम को ऑन कर लिया है, हाई रखा हुआ है फ्लेम को। और अब देखिए एक साइड से जब सिक जाए ना, इस तरह से कलर आ जाए, तब इसकी साइड चेंज कर दें, दूसरी साइड से भी सेक लें। फिर थोड़ा सा ऑयल, घी या बटर जो भी आपको पसंद हो वो लगा दें और अच्छे से इसको बस सेक लें। तो रेसिपी पसंद आ रही है प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE भी ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही हमारी बहुत ही बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ आती रहती हैं। ये paratha हमारा सेक कर हो चुका है रेडी। इसी तरह हमने सभी पराठे सेक कर रेडी कर लिए हैं और इसको सर्व किया है इस चटनी के साथ, प्याज के लच्छों के साथ। बस आपको देखिए मैं आपको दिखाऊंगी ये कितने क्रिस्पी खस्तादार बनकर तैयार हुए हैं। तो ट्राई कीजिएगा ब्रेकफास्ट के लिए या फिर लंच के लिए, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है, या फिर टिफ़िन बॉक्स के लिए आप जैसे चाहें वैसे इसको सर्व कर सकते हैं। बहुत टेस्टी पराठे हैं और बनाने में भी बहुत ईजी हैं। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। जब भी आप ट्राई करते हैं ना तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।